हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू धे ग्रुप्रिव्शन, यौर सवर्चेंड्स हीर। चुटे, वी आ गुएंग टू टू टेक सिंपल प्रेजन्ट टेंस, एटले के साधो वर्थमानकार। तो आई होप के आगल चालेला वीडियो मां चे बेजिक ग्रामर अने इंट्रोडक्षन ओट टेंस हाथू, ते तमें पाकु करी चुक्या हाशो। सो, लेट अस बिकिन। नमस्कार मित्रो, तो आजे आपने सव ब्रथम लेवाजेर्या छिए सिंपल प्रेजन्टेंस, एटले के साधो वर्थमानकार। तो साधा वर्थमानकार मां कया कया प्रकार्नी क्रियाओनो समावेश थाई छे। तो साधा वर्थमानकार मां रोज बरोज तती क्रियाओ, टेवो, सनातन सत्य के कहवतो वगेर्ये प्रकार्नी क्रियाओनो समावेश थाई छे। तो अईया दर्येक वाक्य रचनानी की गोटवी नापी दिदेली छे। तो ये कई-कई वाक्य रचना हो हशे मित्रों। तो सव प्रथम चे पॉजितिव अथवा तो एफर्मेटिव एटलेके हकार वाक्य रचना। नेगेटिव एटलेके नकार वाक्य रचना। इंटरोगेटिव एटलेके प्रश्नार्थ वाक्य रचना। अने डबल्यू एज इंटरोगेटिव एटले के डबल्यू एज प्रकार नी प्रश्णार्थ वाक्य रचना तो सव प्रथम आपड़े पॉजीटिव एटले के हकार वाक्य रचना नी चावी जोईश्यू तो जरम में तमने आगल एवा वर्ड्स आपी दिदा हता जैनुमां यना शोट्प्रम इस गरेलोँ छे तो एमां सव प्रथमचे सबजेक्ट एटले के s प्लस वीवण प्लस ऑबजेक्ट प्लस अदर वड्स तो आहिए वीवण एटले के कोईपन क्रिया पदनू मूरूप अथवा तो s के e s तो मूरूप अथवा तो एसके ये सू, तो पर एक्जाम्पल आपने या लईए के प्ले, तो प्ले नी पाचड आपने प्लेज लगाईए, के प्लेइंग होई, के प्लेड होई, तो एकलो जे प्लेए कहिए छी, एने क्रिया पदनू मुल्ड रूप केवाई, जैने आपने आहीं वीवन कहीं शू, त तो अहिया, नीचे में बैए एक्जाम्पल पड़ा पेला छे, तो सव प्रथम, आई, आई साथे क्रिया पदनू मुल्ड रूप, आई गो टू स्कूल, एवरी डे, केतन गोज टू स्कूल, एवरी डे, फरक क्या पड़े हो मित्रों, क्रिया पदना रूप मा, आई जोडे आपणे मुल्ड रूप लिदू छे, औने केतन जोडे S के E S लिदू छे, तो क्या तमे मुल्ड रूप लगाऊश, औने क्या S के E S लगाऊश, तेनी भी नोंद में नीचे, आपी दिदेली छे, ते आगड़ आपणे जोईशू, ए पची छे, नकार वाक्या रचना, तो नकार वाक्या रचनानी चावी सूछे, सबजेक्ट प्लस, अई नकार बनावा माटे अपड़े बे प्रकार नाशब्दोनों प्योग लेशू, डू नौट अथवातो डूस नौट, अने जियारे तमे डू नौट अथवातो डूस नौट लोचो, त्यारे कंपलसरी V1 एन नौट गो, टू स्कूल एवरी डे, अहिया तो गोज हतू, ते थी क्रियापद माँ कोई खास फरक पड़े ओ ना थी, पन फरक क्या पड़शे, जियां गोज हसे, तो फोर एक्जामपल, केतन डूस नौट गो, तो अहिया आपडे गोज नी जग्या इशू लग्यू, डू अने जेम में तम नेकी, तो के जियां तमें डू नौट के डूस नौट नौप्यों करों, तियां क्रियापद नू मूर रूप एटले के वीवन लखी देवाशे, तो केतन डूस नौट गो टू स्कूल एवरी डे, तो एटलो याद राखो मित्रों, के साधा वर्तमान काड अनि हकार वाक्के रजनामा, कातो करियापद नू मूर रूप आवे, अने कातो S के ES नू रूप आवे, अने नकार वाक्के रजनामा, डू नौट अथवा तो डू नौट नौ प्योग लईले वाशे, तो क्यां डू नौट आउशे, अने क्यां डू नौट आउशे, तो जियां तम्मे करिया पदनूनू मूड रूप जोशो त्यां डू नौट नौ प्योग थशे अन्ने जियां तम्मे करिया पदनू एस के एस वाड रूप जोशो त्यां डू नौट नौ प्योग थशे अन्ने जियां तम्मे करिया पदनू मूड रूप जोशो त्यां डू पाच्छल लगावता ता ये वाक्यानी शरू आतमा आवी जशे तो करता प्रमाणे do k does plus subject plus v1 जे माँ पड़े आगळवात करी के जिया do k does हो ये तिया कंपल्सरी v1 आवी जशे प्लास अबजेक्ट प्लास अधर वर्स अने केमके आ इंटरोगेटिव वाक्य रचना छे तेथी कंपल्सरी तमारा ये प्रशनाद चिन्न मुखवानू रैशे तो for example do kya आवी जशे आगळ अने केमके अहीं आई छे तेथी प्रशनमा आपड़े शो मुखी शू you do you वीवन एटले मुणरू एटले के go do you go to school everyday प्रशनाण चिन्न अन्या इन्या आपड़े डज मुखी शू केमके अहीं एटले के केतन नी वाद थाए छे अथवा तो गोज होई तो गोज प्रमाण आपड़े इन्या डज मुखी लू अशे तेथी करता पची कंपल्सरी व वीवन आवी जशे डज ही गो टू स्कूल एवरी डे तो मित्रो आ त्रोन प्रकार नी वाक्य रजनाने खास ध्यानमा राखवानी छे के हकार वाक्य रजनामा आपड़े सब्जेक्ट पची वीवन एटले के मूडू अथवा तो skes लिदू नकार वाक्य रजनामा अथवा तो skes मुझब do not k does not मुख्यू अन्य इंटरोगेटिव माँ एज प्रमाणे do k does वाक्यानी शरू आतमा आवी जशे तो एपचे आपड़े आगर जोईए w h एटले के इंटरोगेटिव वाक्य रजना तो इंटरोगेटिव माँ सुथ होशे तो मैं कितलाक शब्द अही लखी ना आपेला छे इंटरोगेटिव सेना शेना थी बन छे तो वेर वेन वाई वाट वेर एटले क्या वेन एटले क्या रे वाई एटले शा माटे अन्ये वाट एटले शूं प्लस जैमा आपड़े उप्पर नी चावी लखी एज प्रमाणे या डूके does प्लस अबजेक्ट प्लस वद अधर वर्ड़ अन्ये आपण प्रश्णार्ज वाक्य रजना आच्छे तेथी त्या आउशे क्विस्चन मार्क तो ही मैं एक एग्जाम्पल माटे वेर थी प्रश्ण पुछेलो छे बाकी ज्यारे पण तम्ये वेन थी प्रश्ण बनाओ त्यारे वाक्य माँ थी समय निकड़ी जशे वाई थी प्रश्ण बनाओ त्यारे वाक्य माँ थी कारण निकड़ी जशे वड थी प्रश्ण बनाओ त्यारे वाक्य माँ थी वस्तु निकड़ी जशे अन्ये क्यमके मैं या वेर थी प्रश्ण बनाओ छे ते थी वाक्य माँ थी स्थ निकडी जशे, अने उप्रना वाक्यामा आपड़ू स्थल शूह अतु स्कूल, तो स्कूल अइया थी निकडी जशे, तो वाक्या रजना प्रमाणे वेर वत्ता डू के डस, तो यू प्रमाणे अपड़े यहम कीशू डू, वेर डू यू, वीवन, वीवन एतले के गो, एव तमारी या वाक्य रचना बिल्कुल साची एज रिते नीचे पण मैं प्रश्ण पुछेले चे वेर डज प्रश्ण एज प्रमाणे बन्यो छे पण करता प्रमाणा यहां डज मुखवामा आब्यू छे तो वेर डज ही गो एवरी डे प्रश्णा चिन आनो पण जवाब माण स स्कूल तो तमारी आ वाक्य रचना बिल्कुल साची छे जैम में उपर तमने जणाबियू हतू के डू नोट अने डज नोट नू बाइफरकेशन आपड़े कई रिते करीशू त्यानी नोंज में नीचे लखेली छे तो ज्यारे वाक्य माँ आई वी यू दे अथवातो प् सिंग्यूलर करता होई त्यारे नकार वाक्य रचना माँ डज नोट नो उप्योग करीशू अने प्रश्नार्थ माँ डज तो आ रिते आपड़े खुब क्लियर रिते याद राखवानू छे आई वी यू दे अने प्लूरल साथे डू नोट अने प्रश्नार्थ माँ डू तो मैं याँ कितला कीवर्द तमने लखी ना पेला छे ति कया कया कीवर्द छे आपड़ने जनाव शे के आवाक्य साधा वर्तमान कारनों छे तो एछे एवरीडे डेली जनरली रैग्यूलरली ओल्वेज नेवर सम्टाइम्स ओफन अने इफ वाडू वाक्य इफ वाडू पिराम होई चाने पची आख़्ी आख़्ु वाक्य भविश्य कार मा ओए चे पन ज्यारे इफ नू जे प्रथम वाक्य बनावा मा आवे चे त्यारे हम्मे शाते साधा वर्तमान कार मा होई चे तो एक वर्फ दी थी आपड़े कीवर्द ने रिपीट करी देशू everyday, daily, generally, regularly, always, never, sometimes, often अने if वाडू वाक्य तोहीं आपड़े साधो वर्तमान कार जो एक वर्फ परी मुचारे चार चार चावीन रिपीट करी देश्मीत्रों तो सवती बैला चे पॉजेटिव एटले के एफर्मेटिव हकार वाक्य रश्था subject plus v1 plus object plus other words याद राखवानूँचे साधा वर्तमान कार मा हकार वाक्य अमा वी वन एटले के मुडरू अथवातो s के yes नो अप्योग करवामा आवेचे साधा वर्तमान कार मा जो तमारे नकार वाक्य रचना बनावी होई तो do not के does not नो अप्योग करवामा आवेचे हवे आपड़े सैलाई थी याद राखी लेशू के I, V, U, D अने प्लूरल साथे हम्मेशा do not know प्योग थशे ही, शी, इट अने singular जोडे हम्मेशा does not know प्योग थशे पन एखास नौन धिलेवू के do के डस तमेचे आपड़ मुको त्याँ कमपर्सरी क्रिया पदनू मुर्ड रूप आवे प्लेज होई तो प्लेज होई तो प्ले करी देशू, ट्राईज होई तो ट्राई करी देशू, एट इते इंटरोगेटिव वाक्य रज नमासू थशे, तो do के डस वाक्य नी शर्वात्मा आवी जशे, ज्यां do अने does not do capital धे जशे, प्लस subject प्लस वीवन, अहीं पड़ डू शब्दोनों उप्योग आपड़े करियो चाहिया, के where, when, why, अने what, तो हीं एक एक एक्जाम्पल आपड़े लिदू छे, जैमा आपड़े where थी प्रश्न बनावेलो छे, हम्मेशा याद राखवू, के जैना थी पन तमें प्रश्न बनावता हो, ए शब्दने लगतो वाक् स्थल माटे बनावे छे, वेर थी, एटले स्थल निकड़ी जशे, एटले के स्कूल निकड़ी जशे, तो where do you go every day, where does he go every day, नोट याँ लखीन आपड़े दिदी छे, I, V, U, they, अने plural जोडे do not, अने प्रश्नार्थमा do, he, she, it, singular, जोडे does not, अने प्रश्नार्थमा does, अने केटला, की वर्ज में आई याँ आपिलिदा छे, तो मित्रो वारे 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 बेथी त्रोण वारानू रिवजन करीने, तमें आ कार ने पाको याद राखीले जो, सौथी महत्वनो आ कार छे, आगर जेता बिजा कार जे आपड़े दिमे दिमे शिखीशू, तैने तमें वन बाई वन याद राखता राखता जशो, तो टेन्स मां कोई तकलिफ पड़शे, नहीं, जनरली आपन ने उज लागतू है छे कि टेन्स, टेन्स तो मना आवड़े छे, पन्ना मित्रो, टेन्स जो मां जो तमें सेजपन गडबर कर शो, तो घणी बदी वात मां आगर तम अमारी भूलो पड़शे, तेथी आ टेन्स तीज, फर्स्ट टेन्स तीज आपड़े देने पाकू करता जोईए, ठेंक यू